आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ तो आईए इसको हम लिख कर बता देते हैं सबसे पहले या सर्व प्रथम सर्व प्रथम सन 1798 में 1798 में एडवर्ड जेनर इम्मुनलोजी का फादर बोलते हैं ने फादर ओफ इम्मुनलोजी एडवर्ड जेनर एडवर्ड जेनर ने ने टी का करण टी का करण की टक्नीक को विक्सित किया था कहते हैं कि सबसे पहले जो वैक्सीन बनी थी जे चकी वो एडवर्ड जेनर ने ही बनाई थी इसे कैसे बनाया था विक्सित की थी इसमें किया था इसमें इन्होंने काउ पॉक्स वाइरस को वाइरस को चेचक के विरुद प्रती रच्चक करमक प्रती रच्चक करमक क्या हो जाएगा इम्मिनाइजिंग एजेन्ट प्रती रच्चक करमक प्रतिरचक कर्मक के रूप में प्रियोग किया था अता इसी लिए इन है इन है किने एड़वर्ड जैनर को इन है प्रतिरच्छा विज्ञान का जनक कहा जाता है इन है प्रतिरच्छा विज्ञान का जनक कहते हैं सरप्रच्छा विज्ञान का जनक कोँन है एड़वर्ड जैनर है सरप्रत्हमिन हो नहीं कोई वैकसीन बनाई थी अब देख लेते हैंगे क्या होती है वैकसीन वास्ता में जो वैकसीन होती है वो क्या होती है वेक्सीन या टी का प्रतिजनों का तैयार घोल होता है इंजेक्शन द्वारा चू इंजेक्शन द्वारा शरीर में प्रविष्ट कराने पर प्रविष्ट कराने पर विशिष्ट प्रतिरचियों के निर्माड को प्रियरित करके कराने पर विशिष्ट प्रतिरचियों विशिष्ट प्रतिरचियों में शरीर में सक्रिय क्रत्रिम प्रतिरोध छमता उत्पन करता है इसे थोड़ा और उपर कर लेते हैं उत्पन करता है यह क्रिया ही यह क्रिया ही ती का करण कहलाती है तो गैज यह हमारा आज का प्रिश्ट था कि टी का करण क्या है एक क्रिया होती है वैक्चिनेशन बोलते हैं जिसे और प्रतिरच्छा विज्ञान के फादर कौन है एडवर्ड जैनर है जिन्होंने सब्रतम चेचक का वाइरस बनाया था चेचक का वैक्सीन बनाया था सौरी सन 1798 में एडवर्ड जैनर ने टीका करण को तक्निक को विक्सित किया था तो आए हो पिये टीका करण वाला जो प्रस्न है आपको समझा गया हुगा थेंक यू गाइस